ये है देसी लहसुन chutney और ये है Indo-Chinese शेजवान chutney जो बनी है सिर्फ एक chutney से। आपको इस chutney को बनाने के लिए सिर्फ दो इंग्रेडिएंट चाहिए, जो कि है लहसुन और सूखी लाल मिर्च। तो सबसे पहले सूखी लाल मिर्च को साफ़ कर लीजिए कपड़े की मदद से और फिर उसकी डंडियाँ निकाल कर उसे White vinegar, सिंथेटिक vinegar या फिर नींबू के रस में आधा घंटा या दस मिनट सोक कर लीजिए। और जब ये सोक होके फूल जाएंगी तब इसे डालिए एक ग्राइंडर में, उसमें लहसुन भी डालिए और उसका पेस्ट बना लीजिए। फिर एक कढ़ाई में लीजिए न्यूट्रल ऑयल, उसमें जाएगा ये लाल मिर्च और लहसुन का पेस्ट। इसे हमें थोड़ी देर तक भूनना है, करीबन पाँच से दस मिनट। फिर इसमें डालिए स्वाद के अनुसार नमक और एक चुटकी चीनी ताकि टेस्ट बैलेंस आउट हो जाए। अब आधी chutney को निकाल कर अलग कर लीजिए। फिर देसी chutney के लिए इसमें लगाएंगे जीरे का तड़का और डालेंगे थोड़ा सा भुना हुआ धनिए का पाउडर और बन गई हमारी देसी लहसुन की chutney. अब Indo-Chinese chutney के लिए बची हुई chutney में डालिए Soya sauce और Tomato ketchup, मिक्स करिए और बन गई ये दो यम्मी चटनीज। गेस करिए कौन सी चाइनीज़ है और कौन सी देसी।